ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में एक ऑटो रिक्शा ड्राइवर ने अपने ई ऑटो को सोलर पावर से चलने वाले ऑटो में बदल दिया है। श्रीकांत पात्रा को ई ऑटो की चार्जिंग को लेकर काफी मशक्कत करनी पड़ती थी। हालाँकि अब उनकी ये मुश्किल खत्म हो गई है। अपने इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शा को सोलर पावर व्हीकल में बदलने के लिए उन्होंने YouTube ट्यूटोरियल की मदद ली।
इलेक्ट्रिकल लिया है, एक साल हो गया। इसके बाद चार्ज करने के लिए बहुत दिक्कत हो रहा है। दो बार चार्ज करने के लिए घर में आना पड़ेगा, पड़ता है। वो चार घंटा वेटिंग करना पड़ता है चार्ज करने के लिए। उसके बाद सोचा नहीं, बहुत चार्ज करने के लिए बहुत टाइम जाता है। घर में बोला घर में बोला, मेरे बेटी ने देखा, मोबाइल में देखा है। उसके बाद solar सोचे करने के लिए सोचा है।
इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शा को सोलर पावर व्हीकल में बदलने के लिए श्रीकांत पात्रा को करीब साठ हजार रुपए खर्च करने पड़े। हालाँकि ये सौदा उनके लिए महँगा साबित नहीं हुआ। अब उनका ऑटो रिक्शा समय की ज्यादा बचत कर रहा है, जो ज्यादा कमाई में तब्दील हो रही है।
हाँ ऑटो वाला को बोल रहा प्रदूषण जो जैसे हो रहा है अभी वो यूज़ करेगा तो अच्छा होगा। सरकार को साहाଯ୍य मिलेगा तो सरकार से भी अच्छा होगा। ऑटो वाले इतना सक्षम नहीं है साठ हज़ार एक कालीन खर्च करने के लिए। वो गरीब आदमी गर्मी आदमी है, जितना कमाते हैं वो खाते हैं, परिवार चलता है। सरकार को साहाଯ୍य मिलेगा तो अच्छा होगा।
नया modified solar powered auto rickshaw एक बार फुल चार्ज होने पर 140 किलोमीटर का सफर तय करता है। श्रीकांत पात्रा की कमाई भी बढ़ी है। अब वे हर दिन 1300 से 1500 रुपए तक कमा लेते हैं।